Hello everyone, welcome back to our channel. आज कुछ क्लेरिफिकेशन करते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट का एक कंसर्न है regarding mostly from the FYUG student, जो फर्स्ट सेमेस्टर स्टूडेंट हैं उन लोग को बहुत कंफ्यूजन है कि उन लोग का सब्जेक्ट जो है कौन सा डेट में गिरा है, उन लोग को कुछ समझ में नहीं आ रहा है ये रूटीन देख के। तो मैं आप लोग को क्लियरिफाई करता हूँ। देखो, आप लोग का जो FYUG स्टूडेंट है उसका एग्ज़ाम स्टार्ट होता है सिक्स दिसंबर से। जो फर्स्ट पेपर है आप लोग का आफ्टरनून में, जैसे कि D S C F I U G D S C two zero one. देखो two zero one F I U G two zero one मतलब यहाँ पे ये जो सब्जेक्ट है ये फॉर थर्ड सेमेस्टर स्टूडेंट का है, third semester F I U G student का। जो स्टूडेंट आपने जो सब्जेक्ट लिया है two zero one D S C में, जैसे कि किसी का पोल साइंस हो सकता है, किसी का इकोनॉमिक्स हो सकता है, किसी का फिलोसॉफी हो सकता है, जो कोई भी सब्जेक्ट हो सकता है, जो आपने जो सेलेक्ट किया है उसी सब्जेक्ट का एग्ज़ाम यहाँ पे होगा जो टू ज़ीरो वन पे सेलेक्ट किया है, ठीक है। अगर आप लोग को कन्फ्यूजन है कि, कि मैंने टू ज़ीरो वन में कौन सा सब्जेक्ट लिया है पता नहीं है, तो सिंपली आप लोग डायरेक्टली अपना जो सब्जेक्ट है एकेडमिक में जाके देख सकते हैं कि आपने कौन सा कौन सा सब्जेक्ट सेलेक्ट किया है। अगर फिर भी नहीं आया समझ में आ रहा है तो सिंपली स्टूडेंट लॉगिन में जाना, एग्ज़ाम पोर्टल के अंदर जाना, फिर इंटरनल मार्क्स में जाना। इंटरनल मार्क्स के अंदर दिखाई देगा आपका D S C two zero one कौन सा सब्जेक्ट है, तो टू ज़ीरो वन जो जो सब्जेक्ट है उसी का सब्जेक्ट का एग्ज़ाम इस डेट में होगा आफ्टरनून शिफ्ट में। देखो FYUG में यहाँ पे ऑनर्स या पास कोर्स कुछ नहीं होता है, सभी का D S C, D S, D S C, D S M और I D C होता है। तो अपना जो D S C, I D C जो है वो देख लेना, अपना जो स्टूडेंट लॉगिन है वहाँ पे जाके फिर कंफर्म करना, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे और एक एग्जांपल बताता हूँ, जैसे एलेवन दिसंबर को F I U G D S M two zero one. देखो D S M, D S M किसी का अगर डी एस एम इकोनॉमिक्स है और डी एस सी फिलोसॉफी है, तो डी एस सी का जो एग्ज़ाम है वो डी एस सी के टाइम पे ही होगा फिलोसॉफी, ठीक है। डी एस एम में आपका जो दूसरा सब्जेक्ट जो है वही होगा। अगर किसी का डी एस सी फिलोसॉफी है, डी एस एम फिलोसॉफी है तो डी एस एम फिलोसॉफी यहाँ पे होगा, डी एस सी फिलोसॉफी अलग होगा, ठीक है। सिर्फ अपना ये ध्यान रखना कि डी एस एम में आपने कौन सा सब्जेक्ट सेलेक्ट किया है और डी एस सी में कौन सा सब्जेक्ट किया है, I D C में कौन सा सब्जेक्ट रखा है, उसी सब्जेक्ट के हिसाब से एग्ज़ाम होगा, ठीक है। ये कंफ्यूज मत होना कि मेरा फ्रेंड ने पॉलिटिकल साइंस का एग्ज़ाम इस तारीख में है तो मेरा भी सेम होगा, ठीक है। अपना आपका जो फ्रेंड है वो हो सकता है कि वो डी एस सी हो और आपने डी एस एम में उसका जो जैसे कि डी एस एम में आपने पोल साइंस रखा हो और आपका फ्रेंड ने पोल साइंस जो है वो डी एस सी में रखा है, तो D S C two zero one के एग्जामिनेशन पहले ही डेट में हो जाएगा, जैसे कि सिक्स नौ सिक्स दिसंबर को, और D S M political science होने से इस डेट में होगा टू ज़ीरो वन का, ठीक है। तो वो सब्जेक्ट कोड और सब्जेक्ट ये जो सब्जेक्ट है आप अपना स्टूडेंट लॉगिन में आके कंफर्म कर सकते हो, ठीक है। अगर फिर भी आप लोग को कोई कंफ्यूजन है रिगार्डिंग this रूटीन, तो सिंपली आप लोग मेरे कमेंट सेक्शन में आपका जो जो भी सब्जेक्ट कम्बिनेशन है, जो आपने सब्जेक्ट एलोकेशन के टाइम पे अपना कॉलेज को बताया है या एडमिशन के टाइम पे आपने जो सेलेक्ट सब्जेक्ट जो सेलेक्ट किया है, सिर्फ सब्जेक्ट का नाम आप कमेंट में लिख देना, हम आपको बता देंगे कि एग्ज़ाम आपका कौन सा डेट और कौन सा शिफ्ट में है, ठीक है, ओके। और एनी कन्फ्यूज़न आप लोग कमेंट में फ्री फ्रीली लिख सकते हो, हम आपको आ, आ, कन, कन, आपका जो कन्फ्यूज़न है वो सॉल्व करके दे देंगे, ठीक है। Okay, thank you everyone, thank you very much.